नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम एक ऐसे विषय पर बात करेंगे जिसे आप अपनी लाइफ में रोज़ देखते होंगे। दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि जो लोग अल्पज्ञानी और मूर्ख होते हैं वो अपने आप को बहुत ज़्यादा बुद्धिमान समझते हैं। दोस्तों उनका कॉन्फिडेंस भी बहुत हाई होता है, वो समझदार और ज्ञानी लोगों की खिल्ली उड़ाने में भी पीछे नहीं रहते। इसके विपरीत जो लोग ठीक-ठाक ज्ञान और समझ रखते हैं वो अपने आप को हमेशा अंडर एस्टिमेट करते हैं, उनका कॉन्फिडेंस भी उतना हाई नहीं रहता। दोस्तों ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है, आज हम इस पर चर्चा करेंगे। बात उन्नीस सौ पंचानवे की है जब मकार्थर व्हीलर नाम का चोर एक बैंक को लूटता है। चोरी करते समय उसने अपना चेहरा भी नहीं ढका होता है। उसी रात पुलिस मकार्थर व्हीलर को अरेस्ट कर लेती है। अरेस्ट करने के बाद पुलिस जब सर्विलांस कैमरे के द्वारा ली गई फुटेज मकार्थर व्हीलर को दिखाती है तो वो शॉक हो जाता है। वो कहता है ऐसा कैसे हो गया, मैंने तो लेमन जूस लगाया था। हाँ दोस्तों, लेमन जूस लेमन जूस का उपयोग काफ़ी पहले से इनविजिबल इंक के रूप में किया जाता है। इसीलिए मकार्थर व्हीलर को लगा कि लेमन जूस लगाने से वो इनविजिबल हो जाएगा। मकार्थर व्हीलर मानसिक रूप से पूरी तरह स्वस्थ थे, उन्हें कोई भी मानसिक समस्या नहीं थी, फिर भी वो इस तरह की बातें क्यों कर रहे थे? आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि कोई इंसान इतना स्टूपिड कैसे हो सकता है। यही आश्चर्य उस समय के दो साइकोलॉजिस्ट जस्टिन क्रूगर और डेविड dunning को भी हुआ। उन्होंने इस पर स्टडी करने के लिए आगे अपनी रिसर्च शुरू कर दी। उन्होंने अपनी रिसर्च के लिए कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स को चुना। उन्होंने स्टूडेंट्स से कई टास्क और टेस्ट करवाए जो ह्यूमर, रीजनिंग और ग्रामर से रिलेटेड थे। इस रिसर्च में कुछ चौंका देने वाले रिजल्ट सामने आए। दोस्तों, जिन स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी नहीं थी, जब उनको अपनी परफॉर्मेंस को गेस करने के लिए कहा गया तो उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस को बहुत बढ़ा चढ़ाकर गेस किया। इसके विपरीत जिन स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी थी, उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस को काफ़ी कम करके आंका था। ये चीज़ें हम अपनी लाइफ में रोज़ देखते हैं। अल्पज्ञानी अपने आप को ओवर एस्टिमेट करते हैं और ज्ञानी और समझदार लोग अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं। इसी को डैनिंग क्रूगर प्रभाव कहते हैं, यानी dunning krugar effect. दोस्तों, अगर आसान भाषा में कहें तो किसी क्षेत्र में कम ज्ञान रखने वाले लोगों को ये भ्रम होता है कि उन्हें बहुत ज़्यादा पता है, वो काफ़ी बुद्धिमान है, इसीलिए वो अपनी बात काफ़ी लाउडली और कॉन्फिडेंस के साथ रखते हैं, चाहे उनकी बात कितनी ही गलत क्यों ना हो। इसके विपरीत किसी विषय में ठीक ठाक ज्ञान रखने वाले लोगों को उस विषय की ठीक ठाक जानकारी तो होती ही है, बल्कि उन्हें अपनी कमियों का भी एहसास होता है। The wise man knows what he does not know. वो सेल्फ अवेयर होते हैं, उन्हें विषय के कई पहलुओं और कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में पता होता है, इसलिए वो अपनी बात को काफ़ी सोच समझकर और विनम्रता के साथ रखते हैं।
एक वर्ड होता है metacognition, जिसका मतलब होता है कि अपने सोच और थॉट प्रोसेस के बारे में समझ। दोस्तों, metacognition अल्पज्ञानी और मूर्ख लोगों में काफ़ी कम होता है। Metacognition is the understanding of one's own thought process. Metacognition is thinking about thinking. The less people know about their subject, the lesser their metacognitive ability around the subject. अगर साधारण शब्दों में कहें तो किसी विषय में कम ज्ञान रखने वाले लोगों को अपने विषय और अपने ज्ञान के बारे में भी कम ज्ञान होता है। वो अपनी कमियों के प्रति अनअवेयर रहते हैं। तो जब हम किसी विषय का अध्ययन करना शुरू करते हैं तो शुरुआत में वो विषय हमें काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है, लेकिन जैसे जैसे हम अपना अध्ययन आगे बढ़ाते हैं हमें उस विषय की कॉम्प्लेक्सिटी समझ में आने लगती हैं और हमारा इंटरेस्ट उस विषय में कम होने लगता है और सब्जेक्ट भी हमें बोरिंग लगने लगता है। धीरे धीरे हमारा कॉन्फिडेंस भी कम होने लगता है। दोस्तों, इस स्थिति में आकर बहुत से लोग अपने अध्ययन को बंद कर देते हैं, लेकिन जो लोग अपने अध्ययन को जारी रखते हैं धीरे धीरे उनको उस सब्जेक्ट में पुनः इंटरेस्ट आने लगता है और उनका कॉन्फिडेंस भी धीरे धीरे उनके पास लौट आता है। Dunning-Kruger प्रभाव सभी लोगों पर लागू होता है। हमें लगातार सीखते रहना चाहिए और ख़ुद को अपडेट करते रहना चाहिए। सुकरात ने कहा था कि मुझे मालूम है कि मैं बुद्धिमान हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मुझे कुछ भी नहीं पता। दोस्तों, मूर्ख लोगों के साथ भी ऐसा ही होता है। उनको अपनी महानता का भ्रम होता है। उनको लगता है कि वो दुनिया के केंद्र में हैं। उनके गलत बिलीफ, एरोगेंस और सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के कारण वो अल्प ज्ञान में ही खुद को ज्ञानी समझने लगते हैं। वो अपनी मूर्खतापूर्ण बातों को बहुत ही कॉन्फिडेंस से रखते हैं। वो कुछ सीखना नहीं चाहते। उनको ऐसा लगता है कि उन्हें सब कुछ पता है, वो हमेशा सही है। अगर कोई भी इंसान उनको करेक्ट करने की कोशिश करता है तो वो बहुत र्यूड और एग्रेसिव हो जाते हैं। इनके विचार काफ़ी ब्लैक एंड वाइट होते हैं और उनमें कोई भी लचीलापन नहीं होता। दोस्तों, समस्या तब आती है जब ये फैमिली या वर्क प्लेस पर एक क्रूशल स्थान पर होते हैं, तब ये पूरे एनवायरनमेंट को टॉक्सिक बना देते हैं। अगर किसी के अंदर आत्ममुग्धता, सेल्फ cognitive बाइस कुछ ज़्यादा ही है या एरोगेंस है, सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, तो ये इस बात को इंडिकेट करता है कि उस इंसान के अंदर ज्ञान और सेल्फ अवेयरनेस की कमी है। ये उसकी बौद्धिक प्रगति में सबसे बड़ा बाधक है। दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि मूर्ख लोग अपने आप को ज्ञानी क्यों समझते हैं। दोस्तों, आपसे सवाल है कि आप खुद को बहुत ज्ञानी और बुद्धिमान समझते हैं?